आज़ाद समाज पार्टी या भीम आर्मी की दिल्ली की एक सचिव, एक लड़की, एक बेटी हमको मिली रामलीला मैदान में, जो पिछले फ्राइडे और सैटरडे को, यानी कि 10 और 11 तारीख को जो कार्यक्रम था मार्च 2023 में, वहाँ पर मेरे साथ में विनोद जी थे, जो आज़ाद समाज पार्टी के एक प्रमुख रहे हैं, और एक सज्जन और भी थे, डॉक्टर के पी सिंह। हम वहाँ बैठे हुए थे। वो जो बेटी हमारी, वो जो लड़की थी बहुत कम एज की, वो रजिस्टर में एक डायरी में लोगों से नाम और फ़ोन नंबर ले रही थी। हमारे पास भी आई तो मैंने उससे पूछा कि ये नाम और एड्रेस किस लिए ले रही हो? तो उसने बताया कि वो आज़ाद समाज पार्टी और भीम आर्मी की दिल्ली की सचिव है। तो मैंने उससे कहा कि आप कितना जानते हो आज़ाद समाज पार्टी के बारे में, भीम आर्मी के बारे में क्या जानते हो? तो वो थोड़ा सा असमंजस में हुई। हमने उसको पास बैठाया और पूछा। वो कुछ ज़्यादा नहीं बता पाई, पर उसने कहा कि अब हमारी एफआईआर थाने में लिख जाती है। ये सोचकर बहुत ज़्यादा मुझे अफसोस हुआ कि हमारे युवाओं का जो उद्देश्य है या एम है, या जो उनको बताया गया या जो उनको दिखाई देता है, वो सिर्फ इतना है कि उनके साथ में प्रताड़ना हो और उस प्रताड़ना की कम से कम एफआईआर लिखने लायक स्थिति हो। एफआईआर के बाद में क्या होता है क्या नहीं होता है ये एक अलग विषय है, क्योंकि आज तक किसी एफआईआर में कुछ हुआ नहीं। तो मैंने उनसे पूछा कि आपको सचिव किसने बनाया? तो उन्होंने बताया कि हमें चंद्रशेखर आज़ाद ने बनाया है। तो मैंने कहा कि जैसे आपको बनाया है वैसे आपको हटाया भी जा सकता है। वो चुप रहीं, बोल नहीं पाई। क्या बोलती? मैंने कहा कि आपका सिस्टम कैसे चलता है, आपका पूरा का पूरा जो तरीका है आज़ाद समाज पार्टी का या जो भीम आर्मी का है, ये कैसे चलता है और भीम आर्मी अब किस तरह से काम करती है और आज़ाद समाज पार्टी किस तरह से काम करती है, बताइए। वो बता नहीं पाई। उन्होंने मेरा फ़ोन नंबर लिया, मुझसे पूछा आप कहाँ काम करते हैं? मैंने कहा मैं संगी हूँ, समर संगी हूँ, उसका कार्य करता हूँ।
उसके बाद वो चली गई, पर बहुत सारे प्रश्न छोड़ गई मेरे मन में। और ये प्रश्न इसलिए पूछने ज़रूरी हैं क्योंकि यदि आज़ाद समाज पार्टी जो पॉलिटिकल पार्टी है या भीम आर्मी जो एक सैनिकों का आर्मी का या जो भी संगठन है, उसके बारे में ज़्यादा जानकारी मुझे है नहीं कि वो किस तरह का संगठन है, क्या उसका बिहेवियर है, क्या उसका पैटर्न है, क्या उसका कार्यक्रम है, क्या उसका क्रियाकलाप है या किस स्टेटस में आता है। पर यह जिज्ञासा हुई मुझे जानने की कि आखिर क्या चल रहा है। अगर ये सामाजिक संगठन है तो सामाजिक संगठन होने के नाते मेरे कुछ प्रश्न हैं जिनका जवाब मिलना चाहिए, और अगर ये सामाजिक संगठन नहीं है, प्राइवेट संगठन है, तो फिर कोई जवाब दे या ना दे उससे कोई फर्क नहीं पड़ता। वो बेटी ज़्यादा देर तक हमारे पास रुकी नहीं, अगर वो रुकती तो हम उससे और प्रश्न करते, पर उसकी स्थिति और उसका जो मनोदशा थी वो ये बता रही थी कि उसे कुछ पता नहीं है, इसलिए हमने उसे ज़्यादा पूछा भी नहीं, खा मैं खा बेकार में वो बेटी हमारी परेशान होगी। पर जितने युवा हैं और जो युवा एक सपना देखकर लगे हुए हैं, और वो क्या सपना देखकर लगे हुए हैं ये सपना भी उनको नहीं पता, क्योंकि उसके अनुसार तो सिर्फ एक एफआईआर लिख जाए वही उनका सपना पूरा है। पर एफआईआर लिखने से कोई तरक्की तो होती नहीं और एफआईआर पे कोई कार्रवाई तो होती नहीं। हाथरस का जो कांड हुआ वो सब आपको पता है, और जो वो मटके में राजस्थान में जो बच्चा मारा गया पानी पीने पे जो गया था, उसके बाद में जो वहाँ प्रताड़ना हुई, उसके बाद में फिर दोबारा उसके चाचा के ऊपर प्रताड़ना हुई, तो हमने पूछा कि अगर आपका इतना खौफ है, क्योंकि उस बेटी ने यह कहा कि अब भीम आर्मी का इतना खौफ है कि एफआईआर लिख जाती है, तो हमने बदले में प्रश्न किया था कि अगर भीम आर्मी का इतना खौफ है तो फिर प्रताड़ना रुकती क्यों नहीं? जो राजस्थान के अंदर बच्चे के साथ घटना हुई थी उसके चाचा के साथ क्यों दोबारा हो गई? क्या कारण था? कहाँ खौफ गया? क्या गलती हो रही है? क्या परेशानी हो रही है? तो थोड़ा सा इसका एनालिसिस कर लेना चाहिए, और जितने युवा हैं उनको मैं कुछ प्रश्न दे के जा रहा हूं, उन प्रश्न के जवाब जरूर देने चाहिए पूरे समाज को। दरअसल जो भीम आर्मी एक संगठन था या नहीं था, या भीम आर्मी एक सिस्टम था या नहीं था, इसकी पैदाइश जो हमने पढ़ा और जो सुना वो एक घटनाक्रम पर आधारित है। शब्बीरपुर का जो कांड है उस पर आधारित है, और उससे पहले छोटी-मोटी जो घटना जो लड़कपन की होती हैं, जो लड़के करते हैं, मोटरसाइकिल पे चलना या कहीं पहुंचना या एक गुट बनाना या जाना फिल्म स्टाइल में, उस तरह की घटनाएं रही हैं।
शब्बीर हत्याकांड में मैं और हमारे जो सरकारी कर्मचारियों के संगठन के लोग थे, जिसमें बलजीत सिंह भारती और किरणपाल सिंह चौधरी, हम तीन चार लोग गए थे। वहाँ उन्होंने मदद के लिए पचास हज़ार रुपये सरकारी कर्मचारियों के महासंघ के फंड से दिए और पाँच हज़ार रुपये मैंने, किसी ने मुझे दिए तो मैंने उनको सौंपे। पचपन हज़ार रुपये हमने अपने हाथ से उस समय शब्बीर कांड के बाद में शब्बीर कांड के लोगों को दिए ताकि वहाँ तक पहुँचे। वो पता नहीं कि वहाँ तक पहुँचे या नहीं पहुँचे, पर एक घटना बड़े कमाल की वहाँ हुई। घटना कमाल की ये हुई कि ये सारा जो लोग थे ये जय भगवान जाटव के घर पर रुके हुए थे और जय भगवान जाटव के घर पर ही हमको जय भगवान जाटव ने कॉल कर कर बुलाया था। ये नहीं बताया हमको कि वहाँ क्या होने वाला है क्या नहीं होने वाला। तो वहाँ जब हम वहाँ पहुँचे तो वहाँ उन्होंने कहा कि जो शब्बीर कांड का हीरो है, जो शब्बीरपुर कांड का जो लड़का है, वो यहाँ है, छुपा हुआ है। और उसके साथ में दो तीन पत्रकार टाइप के लोग और भी थे। तो हमने उनसे ये पूछा कि क्या कारण है कि जो शब्बीरपुर कांड का हीरो है या जो लड़का है जिसका नाम चंद्रशेखर आज़ाद है, वो यहाँ छुपा हुआ है, उसको पुलिस चारों तरफ ढूंढ रही है, तो उसको पकड़ क्यों नहीं पा रही है? तो वो जो पत्रकार टाइप का लड़का था उसने कहा कि जी हमारी पहुंच ऊपर तक है, इसलिए हमारे शेल्टर है और हमको लोग प्रोटेक्ट कर रहे हैं जो पुलिस में बैठे हुए हैं। तो मैंने उनसे ये कहा कि भाई आप एक बात बताइए कि आप अपने मोबाइल इस्तेमाल कर रहे हैं, मोबाइल सारे के सारे पुलिस की जानकारी में होते हैं, मोबाइल से आपकी बातचीत चल रही है, सारे मोबाइल से लोकेशन ट्रेस हो जाती है, पुलिस के पास से सिस्टम है, कितना कॉल आता है कितना जाता है, ये तो 20 साल पहले से लोगों के पास है, पुलिस के पास है, फिर पुलिस आपको क्यों नहीं पकड़ रही है, ये बात समझने की है। उन्होंने कहा हम जंतर मंतर पर एक प्रदर्शन करेंगे, लड़कों को बुलाएंगे। तो मैंने कहा कि भाई पुलिस आपको नहीं पकड़ रही है, ये सवाल ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। आप ये मत समझो कि आप पुलिस से ज़्यादा स्मार्ट हो या, और दिल्ली की पुलिस तो वैसे भी बहुत हाईटेक होती है, तो पुलिस आपको क्यों नहीं पकड़ रही है, ये सवाल अहम है। पर इस सवाल का जवाब उन्होंने यही कहा कि हमें अप्रोच है और कुछ लोग हमारी मदद कर रहे हैं, पर मेरी समझ से परे था, क्योंकि अगर पुलिस उन्हें चाहती तो पकड़ सकती थी। जो आदमी मोबाइल इस्तेमाल करता है उसकी लोकेशन से उसको कभी भी पकड़ा जा सकता है। ये बात आई गई हो गई। उसके बाद जो दलित मीडिया है, जो दबा हुआ मीडिया है, कुचला हुआ मीडिया है, और मीडिया क्या है, कुछ लड़के हैं जो कोशिश करते रहते हैं, उन्होंने उस लड़के को हीरो बनाने के लिए पूरा मीडिया लगाया।
और उस लड़के को सिर्फ इस बात के लिए, क्योंकि जो दूसरी राजनीतिक पार्टी है जो उनको घास नहीं डालती थी, उससे बदला लेने के लिए लड़के को हाईलाइट किया। लड़का हाईलाइट होने लगा और हाईलाइट होते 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 पूरे देश में एक नाम चला गया भीम आर्मी। क्योंकि एक वैक्यूम आया हुआ है, एक पूरे सोसाइटी के अंदर एक खालीपन आया हुआ है, कहीं कोई आका नहीं, कहीं कोई दाता नहीं, कहीं कोई हाथ पकड़ने वाला नहीं, और लोग खुद अपना काम अपने आप नहीं करना चाहते। वो चाहते हैं कि हमें कोई नेता मिल जाए, कोई हमारा काम करे और कोई हमारे को रास्ता दिखाए, कोई हमारी मुसीबतों को पार कराए, कोई व्यक्ति आ जाए जो हमारे सारे दुख दर्द दूर करा जाए। क्योंकि लोग आलसी हैं और निकम्मे हैं, अपना काम खुद नहीं करना चाहते, इसलिए वो ढूंढते रहते हैं। और लड़कों को ऐसा लगा कि ये जो व्यक्ति है, जो लड़का है, अब जल्द ही हमारे दुख दर्द दूर कर देगा। दुख दर्द दूर हो जाए, सारी मुसीबत चली जाए, सुख आ जाए, सारे अधिकार आ जाएं, सारे लड़कों को नौकरी मिल जाए, सबके पास मोटरसाइकिल, घर, मकान, दुकान, शादी हो जाए, सब हंसें खेलें। ये काम अगर हो जाए तो बहुत खुशी की बात है, बहुत अच्छी बात है। हम भी इस काम की मंगल कामना करते हैं कि ऐसा हो। पर ये शेख चिल्ली का ख्वाब है, ऐसा होगा नहीं। ऐसा इसलिए नहीं होगा क्योंकि व्यक्तियों की निर्भरता और व्यक्तियों को पहले से भी समाज देख चुका है। इतने सारे व्यक्ति आए, या तो वो किसी ना किसी राजनीतिक पार्टी की शरण में चले गए, या वो बिक गए, या उनको पैरालिसिस हो गया, या उनको धमकाया गया, या वो बूढ़े हो गए, या ख़त्म हो गए, या परिवारवाद आ गया, या व्यक्तिवाद आ गया, या उन्होंने संपत्ति बना ली, या वो अपनी इच्छा पूरी करने के लिए कहीं हाथ जोड़कर कोई छोटा मोटा मंत्री पद ले गए, या उन्होंने कहीं कोई रोजगार खोल लिया, या वो विदेश में सेटल हो गए, या उन्होंने कहीं ना कहीं कोई ना कोई छोटा मोटा अपना सिस्टम बना के और उसको लकीर को फकीर को पीटते रहते हैं और मालाएं वालाएं पहनते रहते हैं और अपना भाषण वाषण दे के अपनी खुंदस को मिटाते रहते हैं जो उनके अंदर होती है। पर पिछले सत्तर सालों में आज तक भी कोई व्यक्ति ऐसा नहीं हुआ, इतने ताकतवर व्यक्ति हुए हैं जो बाबा साहब के लाए हुए अधिकार को रोक सके। बढ़ाने की बात तो बहुत दूर की है। पिछले सत्तर सालों में जैसे जैसे व्यक्ति आए और जैसे जैसे लोग आए, वैसे वैसे सारे अधिकार चले गए। ये आज के जो बूढ़े लोग हैं, आज के जो अधेड़ उम्र के लोग हैं, आज के जो मरणासन लोग हैं, जिनकी उम्र पचास साठ सत्तर है, ये भी कभी नौजवान रहे हैं और इन्होंने का भी जो जोश है वो देखने के काबिल रहा है। इन्होंने बड़ी मेहनत की है, पर वो सब जानते हैं कि ये सब शेख चिल्ली के ख्वाब हैं, ये पूरे होने वाले नहीं हैं। हमारे जो नौजवान हैं उनकी जो उम्र है वो पच्चीस से पैंतीस के बीच की है और अगले पाँच सात साल में वो सारे सारे युवा बूढ़े हो जाएँगे या अधेड़ हो जाएँगे, युवा नहीं रहेंगे। और अगले पाँच साल में उनको कोई रोजगार, कोई नौकरी, कोई पैसा, कोई व्यापार कुछ मिलने वाला नहीं है, क्योंकि उसकी कोई ज़मीन तैयार नहीं है, उसका कोई सिस्टम तैयार नहीं है। फिर जितने भी युवा हैं, ना तो इनकी शादी होगी, ना इनके पास पैसे होंगे, ना इनके पास कोई रोजगार होगा, तो या तो ये क्राइम करेंगे, क्राइम करेंगे तो पुलिस मारेगी, और या डिप्रेस होंगे, डिप्रेस होंगे तो ख़त्म हो जाएँगे, खुद ही ख़त्म हो जाएँगे। इनको बचाने का सिस्टम किसी के पास है नहीं। और जो युवा युवा के पीछे जाता है वो पूछता नहीं, क्योंकि उस समय उसको जोश होता है, ताकत होती है, वो अकल का इस्तेमाल नहीं करता, शरीर का इस्तेमाल करता है, बल का इस्तेमाल करता है। उसको लगता है कि इकट्ठे होने से, हो हल्ला मचाने से, कारों की रैली निकालने से, पटका बांधने से, जय जयकारा करने से, मूछ ऊपर करने से, मूछ नीची करने से सारा सुख प्राप्त हो जाएगा, सारे अधिकार प्राप्त हो जाएँगे। भीड़ कभी अधिकार प्राप्त नहीं करती। भारत में इतनी भीड़ इकट्ठी की है और भीड़ इकट्ठी करने में रिकॉर्ड बनाए हुए हैं, पर भीड़ इकट्ठी करने वालों को कुछ मिल सकता है जो उसका नेता होता है, पर भीड़ को कुछ नहीं मिलता। आज तक यही हुआ है कि भीड़ को इकट्ठा करने वाले को कोई मंत्री पद, कोई संतरी पद, कोई पैसा, कोई लालच, कोई गाड़ी, कोई बंगला, ये सब मिल जाता है, पर भीड़ को कुछ नहीं मिलता। पर लोग पूछते नहीं, लोग नेता से पूछते नहीं, नेता उसको बना लेते हैं। वो कभी नहीं पूछते उससे कैसे करोगे, क्या करोगे, क्या होने वाला है, क्या काबिलियत है, क्या जानकारी है, सिस्टम क्या है, क्या आने वाला है, कैसे आने वाला है, कौन देगा, कौन लेगा, कोई नहीं पूछता। और कोई पूछे भी तो किसी के पास बताने के लिए कुछ है नहीं। कैसे करोगे, जमीन है नहीं, जायदाद है नहीं, फैक्ट्री है नहीं, इंडस्ट्रीज है नहीं, बाहर विदेश में कोई बैठा हुआ है नहीं, दो चार लोग जा सकते हैं, वो चले गए जो जो जा सकते हैं। सरकारी नौकरियाँ ख़त्म हो चुकी हैं, प्राइवेट में castsystem लागू है, cast देख के नौकरियाँ मिलती हैं। और जो माँ बाप ने दो चार पैसे कमाए सरकारी नौकरी में, वो अब ख़त्म होने वाले हैं, क्योंकि जब लड़कों के पास कोई रोज़गार नहीं तो खाएंगे क्या, तो मकान बेचेंगे, पेंशन खाएंगे। जब तक माँ बाप जिंदे रहेंगे पेंशन खाएंगे, और जब माँ बाप मर जाएंगे तो मकान बेच के खाएंगे। उसके बाद क्या करेंगे? इस सवाल से सब आंख बंद करके बैठे हुए हैं। सवाल गंभीर है, पर कोई पूछता नहीं। कोई नहीं पूछता कि भीम आर्मी तुम्हारा सिस्टम क्या है, तुम्हारा मकसद क्या है, तुम कैसे काम करोगे, और जिस पैटर्न पर तुम काम कर रहे हो वो पैटर्न तो पहले से बहुत लोगों ने आजमाया है, उसका एनालिसिस कर लो। साहब Kanshiram को अगर अपना आइडियल मानते हो और साहब Kanshiram को अगर अपना नेता मानते हो तो साहब Kanshiram की कुछ बातें सीख लो।
साहब Kanshiram ने कभी भी किसी भी हालत में किसी का सहारा नहीं लिया। वो कहते थे कि किसी का सहारा लेंगे तो उसका इशारा मानना पड़ेगा, पर अचानक से गाड़ियां आ गईं, अचानक से पैसा आ गया, अचानक से हवाई जहाज आ गया, अचानक से सब चीज़ें मिल गईं। कोई रोजगार तो है नहीं, कोई काम तो है नहीं। फिर जो पैसा देने वाले लोग हैं, जो सहारा दे रहे हैं और जो पर्सनल खर्चा उठा रहे हैं, सामाजिक खर्चा अलग होता है। सामाजिक खर्चा होता है हैंडबिल बांटना, किताब बांटना, लोगों को मिलना, कोई बैनर टांगना, कोई सभा कराना। पर जो पर्सनल खर्चा है, गाड़ी का, घोड़े का, कपड़े का, लत्ते का, मोबाइल का, जहाज का, होटल का, आने का, जाने का, परिवार का, इसको जो व्यक्ति देता है उसकी बात माननी पड़ती है। पर इसका कहीं कोई जिक्र नहीं आया आज तक। साहब Kanshiram की एक एक चीज पारदर्शी हुआ करती थी। वो कभी पैसे को हाथ नहीं लगाते थे। उधर किसी ने पैसा दिया तो पैसे को हाथ लगा किसी और को बोलते थे कि भाई पैसा उसको दे दो, कितना खर्च हुआ है इसका हिसाब यहीं बराबर करो, बच गया तो आगे लगा देना, नहीं तो छुट्टी करो। तो आज तक पैसे की उनकी क्लियर रहा, उन्होंने बिल्कुल साफ कहा। और यहां कोई पैसे का हिसाब बताने को तैयार नहीं है। ये खर्चा आता कहां से है, डीजल कहां से आता है, पेट्रोल कहां से आता है, कौन देता है, कौन नहीं देता है, ऑफिस कैसे मेंटेन होता है, ये चीज़ें चलती कैसे हैं। तो जब आप बताओगे नहीं तो संशय पैदा होता है। तो आपको साहब Kanshiram की तरह डिक्लेयर करना चाहिए। आपके पास कोई पॉलिसी नहीं। साहब Kanshiram जी के पास में पॉलिसी थी, उस पॉलिसी के हिसाब से वो चलते थे। चाहे वो पॉलिसी बाद में उसका कुछ भी हसर हुआ हो, उसमें कोई भी कमी रही हो, वो मिशन जो 78 में आरंभ हुआ था वो बेशक खत्म हो गया हो, पर जब तक वो रहे पॉलिसी में रहे। पर आज़ाद समाज पार्टी या जो भीम आर्मी है उसकी कोई पॉलिसी नहीं है। एक व्यक्ति जिसको चाहे उसको निकाले, जिसको चाहे उसको रखे। ये ठीक मनुस्मृति और मनु जो मनुवाद है उस पर काम होने वाली बात है। इसमें कोई संघ का काम नहीं है, कहीं संघात्मक ढांचा नहीं है, कहीं संघ की मर्जी नहीं है। वो व्यक्ति किसी के अधीन नहीं है। वो जो हमारी बेटी बेचारी जिसको सचिव बनाया गया था, अगर उसको कल को कोई हटा दे तो वो कहीं कोई कोर्ट में अपील नहीं कर सकती, क्योंकि कोई सिस्टम नहीं है लिखित में, कोई सांघिक सिस्टम नहीं है। वो जिसको उठा के बनाना है बना दीजिए, जिसको उठाना है खत्म कर दीजिए। मुझे अच्छी तरह याद है, क्योंकि मैं इसको अच्छी तरह से बीच बीच में देखता रहता हूं, जो पुराने लोग थे जिन्होंने भीम आर्मी के साथ काम किया, वो भीम आर्मी के विरुद्ध में आ गए। उनकी फेसबुक पे, उनकी यूट्यूब पे खूब आती हैं बातें। एक व्यक्ति तो बदन सिंह नाम का है, वो तो इतने आरोप लगाता है जबरदस्त ज्यादा, पर उस आरोप का कोई जवाब नहीं देता। अगर आप सामाजिक नेता हैं, आप सामाजिक पार्टी हैं और आपके हैंड्स क्लीन हैं, अगर आप बिल्कुल साफ सुथरे हैं और आप साहब Kanshiram जी की बिल्कुल प्रॉपर्टी को अपना प्रॉपर्टी मानते हैं और लिखते हैं, आज़ाद समाज पार्टी Kanshiram जी, तो आपको फिर उन आरोपों के जवाब सामाजिक रूप से देने चाहिए। अगर वो आरोप सिद्ध हैं तो आपको बताना चाहिए और गलत हैं तो फिर उनका खंडन करना चाहिए, जिससे सामने वाले को लोग समझ सकें कि ये झूठे आरोप लगा रहा है। पर संशय में रहते हैं, आरोप लगाए और आरोप का जवाब नहीं आया। आज तक सारे नेताओं का ऐसा ही सिस्टम रहा है। नेता जो होते हैं उनके ऊपर आरोप लगते हैं, वो आरोप पर साइलेंट रहते हैं, जवाब नहीं देते, लोगों में संशय रहता है और कुछ चापलूस टाइप के जो लोग हैं वो साथ जुड़ जाते हैं जो ऐसे ही नेचर के होते हैं। तो साहब Kanshiram तो ऐसे थे नहीं, साहब Kanshiram तो एक एक चीज़ को क्लियर करके चलते थे, उन पर कोई दाग नहीं। पर यहाँ जितने भी सवाल हैं उनके कोई कोई जवाब मिलते नहीं। पुराने लोग जो जा चुके हैं वो क्यों गए, इसका कोई स्पष्टीकरण नहीं आया आज तक। पुराने लोग खूब आरोप लगाते हैं पर उन आरोपों का जवाब नहीं आया आज तक। जो दलित मीडिया पहले चंद्रशेखर आज़ाद और भीम आर्मी के गुणगान किया करता था, अब वो विरुद्ध में आ गया, पर मेन मीडिया है वो उठा लिया। साहब Kanshiram जी कहते थे, अगर मेन मीडिया किसी की तारीफ करनी शुरू कर दे तो समझ लेना कि वो आदमी अब काम का नहीं है, वो आदमी जा चुका है, वो आदमी बिक चुका है। और मेन मीडिया बार बार भीम आर्मी को, Ambedkar समाज पार्टी को हाईलाइट करता है, तो साहब Kanshiram जी की बात को मानना चाहिए या नहीं मानना चाहिए, इसका स्पष्टीकरण आना चाहिए। ये बात आनी चाहिए समझ में कि क्या कारण है क्या नहीं है। क्योंकि अगर भीम आर्मी या आज़ाद समाज पार्टी सामाजिक संगठन है और लड़के सहयोग कर रहे हैं, युवा सहयोग कर रहे हैं, लड़कियां सहयोग कर रही हैं, तो उनको सवाल पूछना चाहिए कि सिस्टम कौन सा है। ये ये पारिवारिक सिस्टम है, व्यक्तिवादी सिस्टम है, सांघिक सिस्टम है, संगठन का सिस्टम है, संघ का सिस्टम है, राजनीतिक सिस्टम है, आर्थिक सिस्टम है, ये कैसे हमारा उद्धार करेगा, इसका रोड मैप क्या है, इसका प्लान क्या है, कौन सी स्ट्रेटजी है, कौन सा तरीका है और कौन सा ऐसा तरीका है जो सत्तर साल में ने, नेताओं ने अप्लाई नहीं किया, कौन सी नई रणनीति है, कौन सी नीतिकार लेके आए हैं, उसका खुलासा होना चाहिए। और अगर वो गुप्त भी है और आपको लगता है कि वो नीति गुप्त है तो उसको गुप्त करके ही घोषित कर देना चाहिए कि हमारे पास में गुप्त है, तो कम से कम जो अंदर गुप्त कार्यकर्ता हैं वो तो पूछ लें, वो तो लें। पर नेताओं की तरह हाय हुल्ला करना, एक व्यक्ति का जयकारा लगाना, मूछें ऊपर करना, पटका डालना, शोर मचाना, भीड़ इकट्ठी करना, जयकारा करना, गुणगान करना, ये इवेंट हो सकता है, ये तमाशा हो सकता है। ठीक ऐसे जैसे विदेश से बहुत सारे सिंगर आते हैं, गायक कलाकार आते हैं, मंच सजाते हैं, लोग आते हैं, झूमते हैं, नाचते हैं, गाते हैं, पंद्रह सौ दो हज़ार रुपये का टिकट टिकट खरीदते हैं, खाते हैं, पीते हैं, मौज करते हैं, चले जाते हैं, फिर अगले साल आते हैं। पर उससे कोई भला होने वाला नहीं है। भला उससे होगा कि जैसे सिख ने, सरदारों ने अपना संघ बनाया हुआ है, वो साइलेंट रहते हैं, वो कोई प्रदर्शन नहीं करते, वो कोई हाय हल्ला नहीं मचाते, वो कोई कोई शोर शराबा नहीं मचाते। उनके यहाँ खूब उनकी मूछें बड़ी बड़ी हैं और दाढ़ियाँ, जो उनकी दाढ़ियाँ हैं बड़ी बड़ी हैं, पर वो कभी तुर्रा नहीं लगाते क्योंकि वो शक्तिशाली और बलशाली हैं, क्योंकि वो संघ में शांति से काम करते हैं।
वो कहीं हाय हाय नहीं करते, उनके पास रणनीति है, उनका पूरा का पूरा प्रबंधन चलता है। ठीक ऐसे ही जाटों का चलता है, वो कभी सड़क पर नहीं आते, वो कभी हाय हुल्ला नहीं मचाते। ठीक ऐसे ही यहाँ जितने भी संघ हैं उनके चलते हैं। पर हमारे जो प्रताड़ित लोग हैं वो जैसे जैसे इकट्ठे होते जा रहे हैं, जैसे जैसे हाय हुल्ला मचाते जा रहे हैं, जैसे जैसे शोर शराबा मचाते जा रहे हैं और जैसे जैसे नेता पैदा करते जा रहे हैं, वैसे वैसे और प्रताड़ित हो रहे हैं, वैसे वैसे और ज़्यादा गरीब हो रहे हैं। उस बेटी को मैं ये बताना चाहता हूँ, बेटी और तेरे जैसी जितनी बेटी हैं और जितने युवा हैं वो ध्यान से सुनें, अच्छी तरह से जानें। जब तक आप अच्छी तरह से इकट्ठे और संगठित नहीं हो जाते, आपसे मतलब है आपके माँ-बाप, आप, आपके दादा दादी, आपका परिवार, आपके मोहल्ले, आपका देश, और पूरा एक साथ नहीं आ जाता, तब तक कल्याण नहीं हो सकता। ऐसा सभी महापुरुषों ने बताया है, ऐसा सभी ने बताया है। हम इस बात के लिए बहस करने को तैयार हैं। ऐसे हाय हुल्ला हुल्लड़ बहुत आते हैं और बहुत जाते हैं। पूरे देश में हाय हुल्लड़ हल्ला मच रहे हैं। उनतीस लाख संगठन हैं, इतने सारे संगठनों के टुकड़े हैं, पर उनसे कुछ नहीं होता और हमारे अधिकार पर अधिकार जा रहे हैं। इसलिए सभी लोग भीम आर्मी चंद्रशेखर आज़ाद और आज़ाद समाज पार्टी Kanshiram से पूरी की पूरी नीति और रणनीति समझें और इसको अनाउंस कराएं और खोलें और उस पर बहस होनी चाहिए। वो पब्लिकली बताएं क्या करने वाले क्या नहीं है, ताकि पुराने जो लोग हैं, जो जानकार हैं, वो युवाओं को बता सकें कि इसमें ये कमी है, ये अच्छा ही है। हमारी मंगल कामना इस बात के लिए है कि हम जल्दी से सारे सारे सुखी हो जाएं, पर हमें अफसोस है कि जिस तरह से युवा काम कर रहा है उस तरह से पाँच साल के अंदर अंदर वो पूरी तरह से तहस नहस हो जाएगा, ख़त्म हो जाएगा, उसका आवाज़ उठाने लायक दम भी नहीं बचेगा। क्योंकि पहले भी ऐसा हुआ है और फिर ऐसा होगा और बार बार ऐसा होगा अगर समझदारी से, जानकारी से, अच्छी तरह से सोच समझकर काम नहीं किया गया तो। संघं नमामि, संघं नमामि, संघं नमामि।